बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा लेक्चर Exercise 2.6 Math class 10 के मुतलिक है। क्वेश्चन नंबर 2 का सेकंड पार्ट हमारे पास है। एक दफ़ा सवाल पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? Find the value of p by using synthetic division. ठीक है, अब हमने क्या करना है, सवाल के दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा क्या है, हमने p की वैल्यू फाइंड आउट करनी है synthetic division के ज़रिए। जब हम सॉल्व करेंगे इस पॉलिनोमियल को, इस पॉलिनोमियल को हमने synthetic division के ज़रिए सॉल्व करना है और क्या फाइंड आउट करना है, p का आंसर। दूसरा पार्ट क्या है, if 2 is the zero of. अब जो सेकंड पार्ट है, जब वो मैं आपको लिखवाऊंगा, प्रैक्टिकली करवाऊंगा, तब आपको समझ आएगा। ठीक है, क्या करना है हमने, सिंपली इस पॉलिनोमियल को synthetic division के ज़रिए सॉल्व करना है और p का आंसर फाइंड आउट करना है। synthetic division क्या होता है, एक होता है आपके पास एक लंबा सा डिवीजन, उसे हम क्या कहते हैं, सिंपल डिवीजन। एक होता है आपके पास synthetic division. synthetic division का मतलब क्या होता है, एक छोटा सा डिवीजन करना, उसे हम क्या कहते हैं, synthetic division. तो सवाल को स्टार्ट करते हैं। हमने क्या करना होगा, इस पॉलिनोमियल पर काम करना होगा। सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, लेट, फ़र्ज़ करें पॉलिनोमियल जो हमारे पास है वो ये है, हमने p लिखा, इसमें हमने क्या फाइंड आउट करना है, p की वैल्यू। जो चीज़ फाइंड आउट नहीं हो वो हम मालूम करना चाहते हैं, उसकी जगह हम क्या लिखेंगे, x। तो हमने x लिख लिया। अब आगे क्या होगा, जो हमारे पास ये जो पॉलिनोमियल है वो लिखेंगे, क्या है, x का cube minus seven x plus six p. ये हमारे पास क्या हुआ, पॉलिनोमियल है। साथ में इसके एक और जुमला लिखेंगे, देखें मैं क्या लिखता हूँ, and it's zero is 2। अब ये कहाँ से आया, ये हमने कहाँ से लिखा, ये हमारे पास सवाल में मौजूद है। 2 is the zero of इस पॉलिनोमियल का, हमने ये लिखा। सबसे पहले आपको फिर से क्या करना होगा, ये जो आपके पास सवाल है आपने इस पे ध्यान देना है कि भाई ये आपके पास तरतीब से है क्या नहीं। तरतीब से मुराद क्या है कि डिसेंडिंग ऑर्डर, बड़े से छोटे की तरफ है, किस फॉर्म है। देखिए आपने वेरिएबल्स मतलब alphabets A B C D, ये जो वेरिएबल्स है वो तरतीब से है कि नहीं। तरतीब से मुराद क्या है, बड़े से छोटे की तरफ। किस फॉर्म में, देखिए यहाँ पर x का क्यूब है, फिर सिंपल x है, तो किस तरह होना चाहिए, x का 3, फिर x का 2, फिर x का 1, फिर x का 0। ये होता है डिसेंडिंग फॉर्म, मगर ये हमारे पास तरतीब में नहीं है। अगर इस तरह आ जाए तो हम क्या करेंगे, ख़ुद से तरतीब में इसको ले आएंगे। अब खुद से तरतीब में लाते हैं, किस फॉर्म में बनेगा ये, देखिए सबसे पहले क्या होता है, x की पावर 3, अब क्या आएगा, x की पावर 2, x की पावर 2 तो मौजूद नहीं है, तो हम क्या लिखेंगे, खुद से 0 लिखेंगे और x की पावर 2 लिखेंगे। हम याद रखें mathematics में हम खुद से ऐसी चीज़ ऐड कर सकते हैं जिसका सवाल पे कोई असर नहीं पड़ रहा। अब इसका सवाल पे असर कैसे नहीं पड़ रहा, 0 के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई या डिवाइड हो जाए उसका आंसर क्या आएगा, 0 ही आता है, तो इस वजह से हम इसको लिख सकते हैं।
आगे देखिए x की पावर टू के बाद क्या आता है, x की पावर वन हमारे पास मौजूद है। जहाँ पर कुछ नहीं होता वहाँ हम क्या समझते हैं, वन है, तो ये वन आपके समझ समझने के लिए लिखा। माइनस सेवन एक्स, ठीक है। अब बिना x के, तो बिना x के तो ये पहले से है, हम इसको लिख लेंगे सी पी। हमारे पास ये क्या हुआ, तरतीब से आया, डिसेंडिंग ऑर्डर। देखिए थ्री टू वन ज़ीरो बिल्कुल सही तरतीब से आया। अब इसके बाद हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर फिर से मैं इंग्लिश में कुछ लिखता हूँ, by writing by writing coefficient. अब हम क्या करेंगे, सिर्फ coefficient लिखेंगे। coefficient किसे कहते हैं, ये जो अल्फ़ाबेट्स हैं इनके साथ जो नंबर्स लिखे हैं वन ज़ीरो सेवन सिक्स, इसे क्या कहते हैं, coefficient. हम क्या करेंगे, सिर्फ coefficient लिखेंगे, सिर्फ नंबर लिखेंगे। इसको लिखने का तरीक़ेकार क्या है, आपने इस तरह एक लाइन लगानी है और एक लाइन हमने इस तरह लगानी है। अब देखिए हमारे पास पहला नंबर क्या है, यहाँ पर कुछ नहीं है। mathematics में जहाँ पर कुछ नहीं होता वहाँ हम क्या समझते हैं, वन है, तो हमने वन लिख दिया। यहाँ पर क्या है, ज़ीरो, हमने ज़ीरो लिख दिया। यहाँ पर क्या है, माइनस सेवन, तो हम माइनस लिख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, सिक्स पी। यहाँ पर आप कहेंगे कि आपने तो कहा था कि अल्फ़ाबेट्स नहीं लिखेंगे, आपने पी क्यों लिखा? भाई यह पी हमने इस वजह से लिखा क्योंकि हम पी की वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं। अगर हम पी नहीं लिखेंगे तो पी की वैल्यू फाइंड आउट नहीं होगी। ये पी इस वजह से लिखा क्योंकि हम पी की वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं। अब उसके बाद जो एक और हमने जुमला इंग्लिश में लिखा था, एंड इट्स ज़ीरो इज़ टू, इसका मतलब क्या हुआ, ये टू हम यहाँ पर लिखेंगे। ये क्या हुआ, डिवाइज़र है। डिवाइज़र से मुराद डिवाइड करने वाला, जिससे हम डिवाइड करवाएंगे उसे क्या कहते हैं, डिवाइज़र। तो ये हमें सवाल में पहले से दिया गया था, two is the zero of, ठीक है, वो टू हम यहाँ पर लिखेंगे। अब इसका आगे का प्रोसेस क्या होगा, जो पहला नंबर होगा उसको हम सेम एज इट इज़ नीचे उतार देंगे। पहला नंबर क्या है, वन, वन को हमने नीचे उतार दिया। अब जैसे ही पहला नंबर आएगा उसी नंबर देखें यहाँ पर जितने नंबर्स आते जाएंगे वो इसके साथ क्या हो गया, मल्टीप्लाई। वन को हम इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, वन टू ज़ार टू ही आया, टू में ज़ीरो ऐड कर दे क्या आता है, टू ही आता है। अब ये जो टू है वो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, टू टू ज़ार फोर, हमारे पास क्या आया, फोर आया। अब माइनस सेवन में से फोर गए तो हमारे पास क्या बचते हैं, माइनस थ्री ही बचते हैं। माइनस क्यों लगाया, क्योंकि माइनस सेवन बड़ा है। अब ये जो थ्री है वो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, plus minus minus, three two ज़ार सिक्स, ये हमारे पास आया। अब याद रखिए जो लास्ट वाला नंबर होगा उससे हम ब्रैकेट में अलग से लिखेंगे। किस फॉर्म में, देखिए इस तरह ब्रैकेट लगा देंगे, इसको हम अलग से लिखेंगे। अब अलग से किस फॉर्म में लिखेंगे, पहले हम ऊपर वाला नंबर लिखेंगे। ऊपर हमारे पास क्या है, सिक्स पी, नीचे वाला नंबर क्या है, माइनस सिक्स, हम इसको इस फॉर्म में लिखेंगे।
अब हमारा काम सिर्फ इसके साथ है और ये हमारे पास क्या है, remainder. तो यहाँ पर हम लिखेंगे remainder. Remainder का मतलब क्या होता है, बकाया जो रह जाता है उसे हम क्या कहते हैं, remainder. Remainder हमारे पास क्या है, six minus sorry six P minus six, ये हमारे पास क्या है, remainder. अब हमने इस पे काम करना है, उसके लिए यहाँ पर मैं लिखूँगा since since two sorry since two since two is the since two is the zero of the given polynomial, so तो हमने लिखा सवाल में, ये जो इंग्लिश में हमने लिखा वही जो सवाल में है वही फिर से हमने लिखा कि टू जो है वो ज़ीरो है इस पॉलिनोमियल का। तो हम जब हमने पॉलिनोमियल को सॉल्व किया, remainder क्या है हमारे पास ये है। अब इससे हमने काम लेना है, क्या है, six p minus six is equal to zero, हम इसको इस फॉर्म में लिखेंगे। अब आगे देखें, मैं लिखूंगा six p is equal to, ये जो माइनस सिक्स है यहाँ पर क्या है, माइनस, इज इक्वल टू के इस तरफ आके क्या हो जाएगा, प्लस, हमने प्लस लिखा। आगे देखें मैं क्या लिखूंगा, p is equal to six. अब ये जो सिक्स है वो p के साथ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई, इज इक्वल टू के इस तरफ आके क्या हो जाएगा, डिवाइड, तो हम इसको डिवाइड करवा लेंगे। अब ये दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, कैंसिल हो रहे हैं, सिक्स वन ज़ार सिक्स, सिक्स वन ज़ार सिक्स। तो हमारे पास p की वैल्यू क्या आई, यहाँ पर हम लिखेंगे p is equal to one. हमारे पास p का फाइनल आंसर क्या है, यही हमसे सवाल में पूछा गया था कि find the value of p by synthetic division. हमने synthetic division के ज़रिए p की वैल्यू फाइंड आउट कर ली।